नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope कि अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज लेकर आई हूं मैं बहुत ही छोटी सी यूज़फुल वीडियो। तो दोस्तों रिक्वेस्ट करती हूं कि पूरा देखिएगा। तो दोस्तों आज का मेरा टिप्स जो है वो है गैस बर्नर को लेकर। जैसा कि देखिए गैस बर्नर को अगर हम लोग टाइम टू टाइम अच्छे से देखभाल ना करें तो हमारा ब्लॉक हो जाता है, जो होल होता है गैस बर्नर का, और अगर ब्लॉक हो जाए होल तो हमारा गैस बहुत ही वेस्ट होता है। तो आज हम ईजिली तरीके से साफ़ करने के लिए बताएंगे, सिर्फ एक मिनट लगेगा इसे साफ़ करने के लिए। तो दोस्तों इसे साफ़ करने के लिए हम यहाँ पे ले लिए हैं एक प्लास्टिक का एक कटोरा जैसा है ये डब्बा, और इसमें हमें क्या करना है कि सबसे पहले यहाँ पे हम देखिए हम साफ़ करने वाले हैं दोस्तों, कोई भी इनो वगैरह से नहीं, हार्पिक से। तो हाँ दोस्तों आज हम हार्पिक से क्लीन करके बर्नर को दिखाएंगे। अगर पीतल का है, है तो पीतल हो जाएगा, अगर लोहा का है तो लोहा हो जाएगा। तो यहाँ पे जब भी हार्पिक से साफ़ करना हो तो यहाँ पे कोई बर्तन वगैरह ना ले, इस तरीके का कोई भी डब्बा ले लीजिए। तो देखिए यहाँ पे हमें क्या करना है कि सबसे पहले हार्पिक को पूरे बर्नर पे पूरा बढ़िया से डुबो देना है। हार्पिक में इस तरीके से चारों तरफ बढ़िया से डिप कर देना है और इसे पंद्रह मिनट के लिए छोड़ देना है। तो दोस्तों इसे हम फर्स्ट बार ही एक बार यूज किए हैं और दूसरे बार में थोड़ा सा वीडियो बना के आप लोगों को दिखा रही हूँ। तो यहाँ पे मेरा पंद्रह मिनट हो गया है। तो यहाँ पे अब हम एक टूथपीस ब्रश लेंगे और इससे इस तरीके से रब करके और इसे अच्छे से हम छुड़ा लेंगे। अगर हमारा लोहा का है तो लोहा हो जाएगा दोस्तों, आप लोगों को बताएं, पीतल का है तो पीतल हो जाएगा। तो अगर ढेर दिन का, जैसा कि बहुत दिन पहले से अगर हमारा साफ़ नहीं हुआ है तो उसे थोड़ा साफ़ करने में दिक्कत होगा। तो देख सकते हैं दोस्तों थोड़ा हमारा देखिए कितना चमक गया है। तो हम इसे दूसरे बार साफ़ कर रहे थे तो ये मेरा पीतल का ही है, लेकिन अच्छा से क्लीन हो गया है। अगर अब एक बार और हम साफ़ करेंगे, क्लीन करेंगे तो मेरा अच्छा से हो जाएगा। तो दोस्तों क्लीन करके इसे कुछ नहीं लगाना है, सिर्फ हार्पिक लगा के। और इसे देखिए यहाँ पे आप सब देख सकते हैं कि कैसा देखने में लग रहा है। जो हमारा बर्नर है वो पूरा होल एकदम से खुल गया है और काफ़ी अच्छा लग रहा है। पहले के और अब के में हमारा बहुत ही अंतर दिख रहा है दोस्तों। तो इसे अगर हमारे घर गैस चूल्हे का जो बर्नर है उसे पंद्रह दिन पे अक्सर साफ़ कीजिए तभी अच्छा रहता है, नहीं तो अगर हमारा होल बंद हो जाएगा तो गैस बहुत ही वेस्टेज होता है दोस्तों। तो बताइएगा दोस्तों कि गैस बर्नर साफ़ करने वाला आज का वीडियो कैसा लगा। वीडियो यूज़फुल लगा हो, पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा दोस्तों कि हमारा वीडियो कहाँ से आप लोग देख रहे हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए बाय बाय। हर हर महादेव। फुल।